Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास थर्ड की EVS Workbook। तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले मेरे चैनल NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड जितने भी वीडियोज़ हैं वो आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की भी कोशिश कीजिए ताकि दूसरे बच्चों को भी इससे फ़ायदा हो सके। तो चलिए बच्चों, पढ़ना शुरू करते हैं। तो आप लोग अपना अपना वर्कबुक निकाल लीजिए और आप इसे बनाना शुरू कीजिए। देखिए, आपका हाफ ईयरली एग्ज़ाम आ रहा है तो इसलिए ये एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है वर्कबुक से। तो आप लोग अपना वर्कबुक बनाइए। तो मैं आपको बताती जाती हूँ, आप वैसे वैसे बनाते जाइए। तो देखिए, सबसे पहले क्या है, समरी ऑफ द लेसन। तो मैंने आपको ये चैप्टर The Plant Fairy आपको पहले ही पढ़ा दिया है, तो आज मैं आपको इसका समरी बता देती हूँ थोड़ा। We see different types of plant in nature. देखिए बच्चों, हम लोग जो इस नेचर में, प्रकृति में बहुत तरह तरह के पेड़ पौधे देखते हैं। Some are very tall with woody trunk and branches. These are called trees. तो देखिए, कुछ पौधे जो होते हैं, प्लांट जो पेड़ पौधे जो बड़े-बड़े होते हैं, जो बहुत लंबे होते हैं और वुडी ट्रंक के होते हैं और ब्रांचेस होते हैं, तो ये सारे जो होते हैं, जो बड़े-बड़े पेड़ हुए, उन्हें हम लोग ट्री, ट्रीज़ बोलते हैं। जो मोटे बड़े हुए उसे हम लोग ट्रीज़ बोलते हैं, पेड़। उसके बाद है different plants have different types of leaf. तो डिफरेंट अलग-अलग टाइप के जो पेड़ पौधे होते हैं उसमें अलग-अलग तरह के पत्तियां होती हैं, डिफरेंट लीव्स, बहुत तरह के पत्तियां होते हैं। अब है leaves are of different shapes, colour and margins. और जो ये लीव्स होते हैं ना, वो डिफरेंट शेप के होते हैं, अलग-अलग आकार के होते हैं, अलग कलर के होते हैं और अलग मार्जिन के होते हैं। The boundary line of the leaf along its edges is the margin of the leaf. It can be straight, smooth, un-, uh, uneven, toothed, etcetera. तो ये जो होते हैं ना, इसके जो लीव्स के जो बाउंड्री लाइंस होते हैं ये बहुत स्मूथ होते हैं, तो कुछ सीधे होते हैं, लंबे होते हैं, मतलब अलग-अलग टाइप के होते हैं। ये जो पत्तियां होते हैं ना, इनके मार्जिन्स, ये अलग-अलग टाइप के, आप किसी को टच करके देखिएगा, कोई बहुत हार्ड होंगे, कोई सीधे होंगे, कोई बहुत सॉफ्ट होंगे, तो इस तरह के होते हैं।
We can also identify a plant by smelling their leaves. For example, plant like lemon, mango, neem, basils, mint and coriander. तो देखिए बच्चों, हम जो है, जो ये प्लांट होते हैं उसकी जो पत्तियां होती है, लीव्स, लीव्स को हम उसके स्मेल से पहचान सकते हैं कि ये कौन सा प्लांट है। तो देखिए जैसे कि आप मैंगो लीफ, अ, ले लीजिए, मैंगो के प्लांट, उसके लीफ से आप मैंगो पहचान लेंगे, नीम के लीफ से आप नीम के बारे में पहचान लेंगे, स्मेलिंग से वो एक अलग टाइप का स्मेल करता है। और फिर बेसिल है, बेसिल जो तुलसी का जो पत्ता होता है, तुलसी के पत्ता से आप उसे पहचान लेंगे, पुदीना के पत्ता से। और जो कोरिएंडर होता है, जो धनिया पत्ती हमारे घर में भी यूज़ होता है सब्जी में, तड़का में डालने में, तो इसके भी आप इसे, इसका जो लीफ है उसे आप थोड़ा सा मसल के देखिए हाथ पर, तो आपको स्मेल आएगा। तो इससे हम लोग उस पत्तियों से पहचान लेते हैं कि ये क्या चीज़ का पौधा है। अब है you can make beautiful pictures using dry leaves. तो आप एक अच्छे सा, अच्छा सा मतलब कि पिक्चर बनाइए ड्राई लीव्स से, सुंदर सा पिक्चर। अब है plants are of great use to us. तो प्लांट्स का जो है वो बहुत ग्रेट, बहुत अच्छा यूज़ होता है। Some birds and animals live on tree, they gives us fruit and flowers. तो, अ, पेड़ के ऊपर प्लांट जो होते हैं उसके ऊपर बहुत सारे बर्ड्स, एनिमल्स ये सब रहते हैं और वे हमें फल भी देते हैं। प्लांट्स, अ, से हमें फल फूल ये सब चीज़ मिलता है। अब different objects can be made using pattern of leaves and flowers such as saris, dupattas, bed sheets, sceneries, curtains etcetera. तो देखिए बच्चों, आप देखते होंगे कि घर में जब, अ, साड़ी के ऊपर दुपट्टा, बेडशीट, सीनरीज, ये कर्टेन, ये पर्दा जो होता है, ये सारे बहुत सारी चीज़ पर देखेंगे आप कि लीव्स और फ्लावर के पैटर्न बने होते हैं। तो ये हम बना सकते हैं उसके ऊपर। तो ये था आपका शॉर्ट सा समरी। अब चलिए, अब जो है इसका एक्सरसाइज करते हैं। देखिए क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स। अब आपको फिल इन द ब्लैंक्स बनाना है। दीदी was sitting on the grass. तो दीदी कहाँ पे बैठी हुई थी? ग्रास पर बैठी हुई थी। आपने चैप्टर पढ़ा है तो चैप्टर में अगर आपने पढ़ा है अच्छे से तो आपको बिल्कुल बनाने में आसानी होगी। तो देखिए दीदी कहाँ बैठी हुई थी? वो ग्रास पे बैठी हुई थी। तो यहाँ पे खाली जगह में ग्रास लिखेंगे। अब है प्लांट्स विथ थिक और thin trunk are called trees. तो देखिए प्लांट का जो होता है, जो मोटा सा, अ, जो होता है भाग, उसे हम मोटा सा जो ट्रंक होता है, जो एक बहुत सा पेड़ होता है ना, उसमें मोटा सा जो ट्रंक होता है, तो उस वैसे, अ, पेड़ को हम लोग मतलब कि ट्री बोलेंगे। मोटा वाला जो होता है, लंबा होता है, तो उसे हम लोग ट्री बोलेंगे। अब है leaves of different plants have different shapes, colour and margin. तो लीव्स जो होते हैं वो डिफरेंट शेप्स, कलर और मार्जिन के होते हैं। अब है jasmine is a flowering plant. तो जैस्मिन जो होता है ना वो फ्लावरिंग प्लांट होता है, मतलब फूल का पौधा होता है, फूल उसका हम लोग फूल यूज़ करते हैं। और जैस्मिन का ऑयल भी होता है। अब देखिए mehndi, mehndi is a very small plant called called as bush. तो मेहंदी का जो होता है ना ये बहुत ही छोटा सा स्मॉल प्लांट होता है और जिसे हम झाड़ी के रूप में भी जानते हैं। अब है देखिए name any four small plant you have seen. तो देखिए आपको फोर, चार जो है आपको स्मॉल प्लांट के बारे में बताना है जिसे आपने देखा है, जो आपके आसपास होता है। देखिए आप जैस्मिन का प्लांट अक्सर देखते होंगे, आसपास होता है। और तुलसी का पौधा तो हर किसी के घर में मिल जाएगा, ये होता ही है हर किसी के घर के आंगन में तुलसी का। उसके बाद रोज़, रोज़ भी देखते होंगे और रोज़ हमारे गार्डन में होता है। मैरीगोल्ड ये भी हमारे गार्डन में होता है। तो ये सारा पौधा आप घर में ही देख पाएंगे। अब है name any four big plants trees near your house. आप बड़ा सा जो प्लांट होता है जिसे हम लोग ट्रीज़ बोलते हैं, जो बड़े से पेड़ होते हैं, तो उसके बारे में बताइए जो आपके घर के आसपास हो, आपके घर के नज़दीक हो। तो आप देखिए घर के आसपास आपको नीम का पौधा मिल जाएगा, प्लांट मिल जाएगा, नीम का पेड़, बबूल का पेड़ मिलेगा, पीपल का और बनियान का, ये सारा मिल जाएगा आपको। अब है name any two trees which have thick trunk. तो देखिए आपको ऐसा बताना है दो के बारे में जिसका थिक ट्रंक होता है, जिसका बहुत मोटा सा होता है ट्रंक, ठीक है। तो ट्रंक देखिए बनियान ट्री, इसका भी देखिएगा आप ट्रंक बहुत मोटा होता है और ये नीम ट्री का भी देखिएगा कि इसका भी ट्रंक बहुत मोटा होता है। अब है name the leaves which you can identify by smell. अब उसका नाम लिखना है आपको जिसको आप पहचान पाते हैं उसके स्मेल से, उसके लीफ को आप उसके स्मेल से पहचान पाते हैं। तो देखिए किसको पहचान पाएंगे आप, मिंट, पुदीना, तुलसी, नीम और कोरिएंडर, ये सबको आप उसकी स्मेल से पहचान पाएंगे। आप उसका पत्ती तोड़ेंगे, उसको आप थोड़ा मसलेंगे हाथ पे, फिर देखिएगा आपको स्मेल आएगा, आप उसके स्मेल से इसे पहचान पाएंगे।
अब है what are different colours of leaves. तो लीव्स के जो डिफरेंट कलर होते हैं उसके बारे में बताना है। तो कौन-कौन से होते हैं डिफरेंट कलर? तो देखिए ग्रीन कलर का लीफ देखिएगा आप, रेड देखिएगा, येलो, पिंक, ऑरेंज। तो ये डिफरेंट कलर के लीफ होते हैं। अब देखिए टिक द करेक्ट आंसर. अब आपको करेक्ट आंसर पे आपको टिक करना है। तो देखिए क्या है, these plant have medicinal value. तो किस प्लांट का मेडिसिनल जिसका वैल्यू होता है कि दवाई के रूप में हम लोग मेडिसिन के रूप में यूज़ करते हैं, उसका यूज़ होता है। तो देखिए इसमें हो जाएगा नीम। नीम है ना, ये नीम तुलसी ये दोनों का यूज़ होता है दवाई के रूप में, मेडिसिन हम लोग जो लेते हैं उसके रूप में यूज़ होता है। तो इसलिए हम लोग इसमें करेंगे बोथ में टिक लगाएंगे क्योंकि ये दोनों प्लांट का यूज़ होता है। अब है these leaves can be use to make chutney. अब देखिए किस लीफ का यूज़ हम लोग चटनी के रूप में करते हैं, चटनी बनाते हैं। तो देखिए क्या होगा, ये मिंट होगा क्योंकि मिंट लीफ का हम लोग चटनी बनाते हैं, जो पुदीना की पत्तियां होती है उसका हम लोग चटनी बनाते हैं। नीम का, रोज़ का नहीं होगा। अब है this is not a short plant called herb. अब देखिए हर्ब जो होता है, हर्ब प्लांट जो होता है वो शॉर्ट होता है, छोटा प्लांट को हम लोग हर्ब प्लांट बोलते हैं। अब इसमें बोला गया है वो प्लांट बताइए जो कि हर्ब नहीं है, ठीक है। तो इसमें देखिए ये पोटैटो ये भी छोटा प्लांट है और ये ग्रास जो है ये भी छोटा होता है, लेकिन वीट का प्लांट आप देखिएगा कहीं भी जो गेहूं का पौधा होता है वो लंबा होता है इन दोनों से, इसलिए ये वाला सही होगा, इसमें टिक लगाना है। अब है this animal is found on trees. अब देखिए कौन सा एनिमल जो है वो पेड़ पे पाया जाता है, तो क्या लिखेंगे, मंकी। तो ये जो है आप मंकी को ज़्यादातर पेड़ पे देखिएगा फुदकते रहता है। अब है circle the odd one out. अब आपको इसमें सर्कल करना है जो बिल्कुल इससे आउट हो। ये चार दिया हुआ है, चार में आपका क्या आउट है, तो देखिए ये पीपल का है, पीपल ये ट्री है, बनियान जो है ये भी ट्री है, मैंगो का भी ट्री है, लेकिन ये ग्रास जो है ये बिल्कुल शॉर्ट प्लांट है, ये हर्ब है, तो इसलिए आपको इसमें सर्कल करना है। तो ग्रास में आप सर्कल कर देंगे। अब है लेमन, देखिए लेमन, वीट और मिंट, इन सारे में क्या अलग है, तो रोज़ अलग है। तो देखिए क्योंकि ये रोज़ जो है ये आपका क्या हो गया, ये फ्लावर हो गया, तो इसलिए ये अलग है। अब देखिए ये कैबेज, कॉलीफ्लावर, ग्रेप्स और ब्रोकली, तो इसमें देखिए क्या अलग है, तो कैबेज जो है आपका वेजिटेबल है, कॉलीफ्लावर भी वेजिटेबल है और ये भी जो है आपका वेजिटेबल है ब्रोकली। और इनमें से क्या अलग है, तो ग्रेप्स अलग है क्योंकि ये फ्रूट है।
इसमें सर्कल कर देंगे। अब है देखिए ये चार है, चार में अलग क्या है, ये देखिए क्विल्ट, क्विल्ट जो है रज़ाई हो गया। उसके बाद ये कर्टन पर्दा हो गया और ये बेड शीट, ये क्या हो गया, बेड शीट जो चादर होता है वो हो गया। तो ये सारे चीज़ जो है एक तरह का है, क्योंकि ये कपड़े का है, ये कपड़े का है, ये कर्टन ये जो है कपड़े का, ये भी कपड़े का, ये सारा चीज़ एक जैसा हो गया। लेकिन इसमें अलग क्या है, ये चेयर है, ये अलग है, ये बैठने का चीज़ है और ये अलग है सबसे, तो इसलिए इसमें हम चेयर लिखेंगे, इसमें सर्कल करेंगे। तो ये हो गया। अब देखिए क्या है, एक्टिविटी टाइम। अब आपका एक्टिविटी टाइम है, इसमें क्या करना है, take rubbing of the trunk of a tree and paste your sheet here. तो देखिए बच्चों, आप एक पेज लीजिएगा, कोई भी पेज आप ले सक ले सकते हैं, वाइट कलर का लीजिएगा पेज, और उसको आप आपके आसपास कोई पेड़ होगा, नीम का, बबूल का कोई पेड़ होगा, मतलब मोटा सा ट्रंक होना चाहिए उसका, उसमें जाके आप वो पेज को रख दीजिएगा, उसके ऊपर एक हाथ से पकड़िएगा और उसके ऊपर से आप अपना जो कलर है आपका, जो मोम वाला जो पेस्टल कलर होता है, उस कलर को आप उसके ऊपर रब कीजिएगा। जैसे आपका कुछ गलत हो जाता है जब आप पेंसिल से लिखते हैं तो आप अपने रबड़ से, इरेजर से आप उसको साफ़ करते हैं ना, उसी तरह से उसके ऊपर रब करना है। तो फिर देखिएगा कि वो बिल्कुल अलग टाइप का आपका बन जाएगा। तो उसको बना के आपको इस जगह पे पेस्ट करना है बुक में। अब देखिए क्या है, make pictures of mouse of butterfly using dry leaves. अब देखिए क्या करना है कि आपको ड्राई लीव्स या कोई भी लीव्स ले सकते हैं आप। आप कुछ लीव्स लीजिए, कुछ पत्तियां लीजिए, उससे आपको पत्तियों की हेल्प से आपको एक माउस बनाना है, माउस चाहे बटरफ्लाई, आप दोनों में कोई एक चीज़ बनाइए। तो देखिए यहाँ पे मेरी बेटी ने ये माउस बनाया है और ये कितना खूबसूरत है। तो ये माउस उसने बनाया है, तो आप भी कोई भी पत्तियाँ लीजिए और उसके हेल्प से बनाइए आप कटिंग करके। अब देखिए क्या है, collect five different types of leaves using poster colours, take their impressions. तो देखिए इसमें क्या करना है कि आपको कलेक्ट करना है फाइव तरह के, मतलब five different types of leaves, मतलब पांच तरह के आपको अलग-अलग तरह के पांच लीव्स आपको पत्तियां कलेक्ट करना है। और कलेक्ट करके आप क्या करेंगे, उस पत्तियों पर आप जो है वाटर कलर होता है आपका पोस्टर कलर, जो वाटर मतलब पूरा भींग भींग जाता है, उस पत्तियों को बिल्कुल कलर कर देना है। और उसको जैसे छापते हैं ना कोई चीज़ पेज पे रख के, बस उसको आपको इस बुक पे रख के उस पत्तियों को छाप देना है बिल्कुल।
तो कुछ इस तरह से हो जाएगा जो ये बना हुआ है। तो इस तरह से आपको करना है, लेकिन आप अलग-अलग तरह की पांच अलग-अलग तरह की पत्तियां लीजिएगा, उसके बाद बनाइएगा। अब है draw a beautiful leaves और flower pattern on the border of saris given below. तो देखिए ये क्या है, ये आपको ड्रॉ करना है यहाँ पे पैटर्न, कुछ बॉर्डर का जो पैटर्न होता है लीफ और फ्लावर से मिक्स करके ये साड़ी में जैसे बॉर्डर बनाया जाता है ना, उस तरह से आपको ये पैटर्न बनाना है। जैसे इस तरह से यहाँ पे बनाया हुआ है, आपको भी इस तरह से बनाना है। तो इस तरह से बच्चों आपका ये जो चैप्टर है the plant fairy वो ख़त्म हो चुका है। तो आप इस वर्कबुक को बार-बार बनाइए और इसे बनाइए, तभी आपका रिवीजन हो पाएगा। तो अब आप बताइए बच्चों, आपको समझ में आया या नहीं? और अगर समझ में नहीं आया तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। और अगर आपको अच्छा लगा पढ़ के समझ में आया तो आप मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे जितने भी वीडियोज़ हैं वो आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं अब अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.